नको। बच्चों, पिछली तासिका के समय कक्षा सातवीं में हमने Swatva की रक्षा इस पाठ का अध्ययन किया। अब हम उस पाठ के नीचे जो शब्दार्थ है, इन शब्दार्थों का अध्ययन करेंगे। Swatva आत्मसम्मान, पलटन फौज, साइस घोड़े की देखभाल करने वाला, मुमकिन संभव होने वाला, अस्तबल वह स्थान जहाँ घोड़े बांधे जाते हैं, विघ्न बाधा, दुरवस्था खराब हालत, तरकीब उपाय, गुर। निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। फूले न समाना बहुत खुश होना। कक्षा में मैं प्रथम आया तो हमारे माताजी पिताजी बहुत खुश हो गए। दांत काटी रोटी होना, गहरी दोस्ती होना। मीर साहब और मुंशीलाल की दांत काटी रोटी थी, दोस्ती थी। ठान लेना, दृढ़ निश्चय करना। घोड़े ने न हिलने का दृढ़ निश्चय किया। कान खड़े करना, सचेत हो जाना। घोड़ा इतवार के दिन उसे मुंशीलाल लेने आए तो उसने कान खड़े किए। सीधे मुंह बात न करना, घमंड करना। मेरा दोस्त मेरे से सीधे मुंह बात नहीं करता। मुंह फेर लेना, ध्यान न देना। मेरी माँ ने जब मैं गांव जाने की जिद कर ले कर रहा था तो मुंह फेर लिया। पाठ बोध रूपी प्रश्न, इन प्रश्नों के उत्तर दे। मौखिक। क मीर साहब कौन थे और उन्हें घोड़े की क्या जरूरत थी? मीर साहब दफ्तर में काम करने वाले साहब थे और उन्हें आने जाने के लिए सवारी के लिए घोड़ा चाहिए था। ख घोड़े में पलटन संबंधी क्या क्या गुण थे? घोड़े में पलटन संबंधी घोड़ा फौज का था, अड़ियल था, अपनी ही जिद पर अटा हुआ था। घोड़ा आत्मसम्मान बनाए रख रहा था। इतवार के दिन काम करने की मानो उसने सौगंध ही खाई हो। ग मीर साहब से घोड़ा कौन ले गया और क्यों? मीर साहब से घोड़ा मुंशीलाल ले गए क्योंकि उनके बेटे की शादी थी। घ घोड़ा दुर्गति के बाद भी खुश क्यों था? घोड़ा दुर्गति के बाद भी खुश था क्योंकि उसका आत्मसम्मान उसने नहीं खोया था, Swatva की रक्षा की थी। कितने मार खाने के बाद भी उसने अपनी जगह से हिला नहीं। लिखित प्रश्न। क मीर साहब ने फौज का घोड़ा ही क्यों खरीदा? मीर साहब ने फौज का घोड़ा खरीदा क्योंकि पलटन में घोड़े सस्ते मिलते थे और आने जाने के लिए उन्हें घोड़े की जरूरत थी। घोड़ा किस बात को अपना जन्म सिद्ध अधिकार मानता था? घोड़ा छुट्टी के दिन यानी इतवार के दिन काम न करना वो अपना जन्म सिद्ध अधिकार मानता था।
मुंशी जी के घर के लोगों का व्यवहार घोड़े के प्रति कैसा था? मुंशी जी के घर के लोगों का व्यवहार घोड़े के प्रति बहुत ही बुरा था, क्योंकि वो उसे हिलाना चाहते थे और घोड़ा अपना आत्मसम्मान नहीं छोड़ रहा था। अंत में किसकी जीत हुई, कैसे? अंत में घोड़े की जीत हुई। बहुत मार खाने के बावजूद भी घोड़ा हिला नहीं, उसने आत्म उसने अपने आत्मसम्मान को खोया नहीं। इस तरह से अंत में घोड़े की जीत हुई, लेकिन उसके लिए उसे बहुत मार खानी पड़ी। सोचे और लिखे, अपने शब्दों में स्पष्ट करें। एक कटोरे भर कड़ी के लिए अपने जन्मसिद्ध अधिकार को बेचना, एक कटोरे भर कड़ी के लिए अपने जन्मसिद्ध अधिकार को बेचना गलत बात है, जो घोड़े ने तय किया और घोड़ा वहाँ से हिला तक नहीं। पशु भी अपने स्वत्व की रक्षा कर सकता है, पशु भी अपने स्वत्व की रक्षा कर सकता है, अपना आत्मसम्मान बनाए रख सकता है। यह मीर साहब के घोड़े ने हमें समझाया। कितनी बार उसे मार पड़ी लेकिन वो हिला तक नहीं। घोड़ा पक्का सत्याग्रही था। घोड़ा पक्का सत्याग्रही था क्योंकि उसने मन में ठान लिया कि वो आत्मसम्मान नहीं छोड़ेगा, वो अपने स्वत्व की रक्षा कर करेगा, चाहे जितना मारे बोले लोग, लेकिन वो अपने जगह से हिलने वाला नहीं था क्योंकि वो पक्का सत्याग्रही था। सही शीर्षक पर लगाकर लिखे कि आपने वह शीर्षक क्यों चुना। घोड़ा दृढ़ प्रतिज्ञ, दृढ़ प्रतिज्ञ घोड़ा। घोड़ा दृढ़ प्रतिज्ञ था क्योंकि उसको पलटन में फौज में आदत पड़ गई थी कि छुट्टी के दिन काम न करने की, और मीर साहब के यहाँ आने के बाद भी वो उन्हें इतवार के दिन काम पर नहीं लगाते। ये उसे आदत भी हो गई थी और उसने अपने आत्मसम्मान को न खोने की प्रतिज्ञा भी की थी, इसलिए घोड़ा दृढ़ प्रतिज्ञ था। भाषा ज्ञान रूपी प्रश्न। संधि विच्छेद करे। क्रोधोन्मत्त, क्रोध अधिक उन्मत्त। वस्त्राभूषण, वस्त्र अधिक भूषण। सत्याग्रही, सत्य अधिक आग्रह। राजेंद्र, राज अधिक जैन्द्र। रजनीश, रज अधिक निश। सुक्ति, सु अधिक उक्ति, सुक्ति। इन समस्त पदों का विग्रह कर समास का नाम लिखे। समस्त पद विग्रह समास का नाम। आत्मसम्मान, आत्म का सम्मान, तत्पुरुष। अपमान सूचक, अपमान सूचक, अव्ययीभाव समास। स्वामी भक्ति, स्वामी भक्ति, स्वामी का भक्त, तत्पुरुष। शाम सवेरे, शाम और सवेरे, इतरेतर द्वंद्व समास। दिन भर, पूरा दिन, अव्ययीभाव समास। हड्डी पसली, हड्डी और पसली, द्वंद्व समास। सत्याग्रही, सत्य का आग्रह, अव्ययीभाव समास। इस तरह से हम समास के बारे में अच्छी तरह से जानकारी लिख सकते हैं। इन शब्दों के हिंदी रूप लिखे। जिंदगी, जीवन, इंतजाम, प्रबंध, बिसात, मजा, मजाल मजाल, ऐब, विशेष, इंतजार, राह देखना, हक, अधिकार, जिद जिद करना, चिराग, अंश, वंश। घोड़े के लिए प्रयुक्त किए गए विशेषण पाठ से छाटिए। स्वामी भक्त, वृत्तधारी, अड़ियल, दृढ़ प्रतिज्ञ। आगे त्व प्रत्यय का प्रयोग करते हुए शब्द बनाए। स्वत्व, महत्व, पुरुषत्व, स्वामित्व, अपनत्व, नारीत्व, स्त्रीत्व, सतीत्व। क्रिया के भेद पढ़कर समझे। घोड़ा दौड़ता है, वह बैठता है, फिर उठता है। रेखांकित क्रियापद ऐसे हैं जिनसे वाक्यों की पूर्णता का बोध होता है, इसके विपरीत। ख, मीर साहब देखते हैं, वे समझते हैं और कहते हैं, ये वाक्य अपूर्ण लगते हैं। क में दिए गए वाक्यों में कर्म की जरूरत नहीं, जबकि ख के वाक्यों में क्या और किसे लगाने पर कर्म की जरूरत पड़ती है। इसके अनुसार क्रिया के दो भेद है। अकर्मक क्रिया, जहाँ कर्ता और क्रिया के बीच क्या कैसे पूछने पर कोई उत्तर नहीं न मिले, वहाँ अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया, जहाँ कर्ता और क्रिया के बीच क्या और किसे पूछने पर उत्तर मिले, वहाँ सकर्मक क्रिया। वह सोता है क्या, किसे, कोई उत्तर नहीं, यहाँ अकर्मक क्रिया। वह घास खाता है क्या, किसे, उत्तर है घास, यहाँ सकर्मक क्रिया है। दोनों प्रकार की क्रियाओं के चार चार वाक्य लिखिए। घोड़ा दौड़ता है, बैठता है, फिर उठता है। मीर साहब देखते हैं, समझते हैं और कहते हैं। इस तरह से दोनों प्रकार की क्रियाओं के चार चार वाक्य आप लोग किताब से छाट कर लिखिए। जैसे वह सोता है, वह घास खाता है। <clears throat> घास कौन खाता है? घोड़ा। वह सोता है, कौन सोता है पता नहीं, किसे कहा है पता नहीं, उत्तर दिया, उत्तर नहीं मिला, इसलिए आक्रामक क्रिया। घास खाता है, कौन खाता है? घोड़ा। उत्तर पता है, है घास घोड़ा खाता है, इसलिए सकर्मक क्रिया। इस प्रकार के उदाहरण आप लोग अच्छी तरह से लिखिए। यहाँ पर रुकते हैं हम, धन्यवाद।